आईसीएआई हार्श चेकिंग करता है, सबको पता है, grace marks भी देता है, ये सबको नहीं पता। जी हां, ये लेसर नोन फैक्ट है कि आईसीएआई अपने कैंडिडेट्स को grace marks भी देता है। तो दोस्तों, मैं आपका भाई दोस्त एजुकेटर ऑफ Economics लव कौशिक आपको आज grace marks का एक एक धागा खोल के रख दूंगा। जो बच्चे सीए एस्पायरेंट है, जो तैयारी कर रहे हैं ca foundation के एग्जाम की, चाहे वो ca foundation का एग्जाम क्लियर कर चुके हो तो सीए इंटर के एग्जाम की बात कर लो, तो grace marks का आपको पता होना चाहिए कि आईसीएआई कब आपको grace marks दे देता है। देता है, ध्यान रखना। हाँ, ये सबको देता है या सबको नहीं देता है वो बात दूसरी है। अब बात सुनो जरा, मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी आपको यह पता होना चाहिए कि ca foundation का जब पेपर देते हैं तो उसमें आपको चार पेपर क्वालिफाई करने पड़ते हैं। हर एक पेपर सौ नंबर का होता है। उसमें स्टार्टिंग के दो पेपर, पहला पेपर अकाउंटेंसी, दूसरा बिजनेस लॉ एंड बीसीआर होता है। ये दोनों सब्जेक्टिव पेपर होते हैं सौ सौ नंबर के। फिर उसके बाद paper three mathematics, logical reasoning और स्टैटिस्टिक्स का होता है, वो भी सौ नंबर का होता है। और चौथा paper business economics and BCK, ये भी सौ नंबर का होता है। जो बीसीके यानी पेपर थ्री और पेपर फोर है, ये सौ सौ नंबर के होते हैं, एमसीक्यू बेस्ड। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होती है। चार पेपर हो गए आपके सौ सौ नंबर के, तो चार सौ में से आपको ओवरऑल पास होने के लिए फिफ्टी परसेंट नंबर लाने होते हैं। यानी चार सौ में से जिस बच्चे के दो सौ नंबर आ जाएंगे वो बच्चा पास माना जाएगा, लेकिन तब जब हर एक सब्जेक्ट में उसके कम से कम चालीस परसेंट मार्क्स भी सिक्योर होंगे। यानी अगर एक बच्चे के एक पेपर में सौ नंबर आते हैं, दूसरे पेपर में सौ नंबर आते हैं, बाकी दो पेपरों में जीरो जीरो नंबर आते हैं, तो वो पास नहीं माना जाएगा। ओवरऑल तो उसके सौ सौ दो सौ नंबर बन रहे हैं चार सौ में से, यानी फिफ्टी परसेंट वाला क्राइटेरिया तो वो पास कर रहा है, लेकिन हर एक सब्जेक्ट में फोर्टी परसेंट नहीं ला पा रहा। ऐसे में आईसीएआई अंदर ही अंदर इंट्रोड्यूस करता है grace marks का कॉन्सेप्ट। देखो, grace marks भी हर एक बच्चे को नहीं मिलते, लगभग तीन से चार नंबर grace marks मिलते हैं, और ऐसा नहीं कि अनलिमिटेड grace marks मिल जाएंगे। बच्चे ने तैयारी करी है खूब दिल लगा के, खूब मेहनत से, और किन्हीं तीन पेपर में वो अच्छा स्कोर कर लेता है। मान लो उसके आ रहे हैं सौ में से साठ नंबर, सत्तर नंबर, या एक पेपर में फिफ्टी प्लस भी आ रहे हैं, और किसी चौथे पेपर में वो फंस गया है जिसमें उसके छत्तीस या सैंतीस नंबर बन रहे हैं, तो आईसीएआई वहां पर बच्चे पर रहम खाता है, तीन से चार नंबर उसको grace marks के तौर पे दे देता है, पास कर देता है ca foundation का एग्जाम। ऐसा इंटर में भी कर सकता है वो। तो grace marks का कॉन्सेप्ट आईसीएआई लेकर आया है, लेकिन वो पब्लिकली सबको नहीं बताता कि हाँ भाई इस बच्चे को इतने नंबर grace marks के तौर पर दिए, ये लेकिन होता है। अब ये जानना किन बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है। देखो, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो ca foundation की तैयारी करते हैं और उनके पास ग्यारहवीं बारहवीं क्लास में मैथ्स नहीं होता, या फिर मैथ्स होता है तो मैथ्स स्ट्रांग नहीं होता, या फिर कोई भी ऐसा सब्जेक्ट जिसको लॉ में थोड़ी सी वीकनेस फील होती है। अकाउंट्स और Economics में तो होनी नहीं है, क्योंकि अकाउंट्स और Economics पसंद थे तभी तो सीए का सपना लिया है, तभी तो सीए के बारे में सोचा है, है ना। तो मैथ्स और लॉ का जिसका फंडा थोड़ा कमजोर होता है, है ना, वो बच्चे थोड़ा परेशान रहते हैं कि भाई मेरा पेपर क्लियर कैसे होगा। तो ये बात आईसीएआई भी समझता है कि कुछ बच्चों का मैथ वीक हो सकता है बेसिकली। तो तीन पेपर में अगर आपने अच्छा स्कोर किया है तो चेकर को पता है कि हाँ भाई इसके अंदर कैलिबर है, इसके अंदर एबिलिटी है, क्योंकि इसने अच्छा स्कोर किया है तो ये आगे भी अच्छा कर सकता है। तो ये धारणा अपने अंदर रखते हुए आईसीएआई बच्चे को प्रमोट करता है तीन से चार नंबर देके। अब और grace marks की बात की जाए तो जैसे पेपर नंबर वन और पेपर नंबर टू है, अकाउंटेंसी और लॉ का बेसिकली पेपर बोलूंगा, ये सब्जेक्टिव पेपर होते हैं यार। सब्जेक्टिव पेपर में आ, मतलब एमसीक्यू वाला पेपर नहीं है, नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है यहां पर। यहां पर अगर कोई गलत क्वेश्चन पूछा जाता है तो आईसीएआई इसके भी grace marks देता है, ठीक है। अब आते हैं कि वो बच्चा बोलेगा सर गलत क्वेश्चन पूछा गया था लेकिन मैंने वो अटेम्प्ट नहीं किया। तो भाई अगर आपने गलत क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया तो आपको उसके grace marks नहीं मिलेंगे। ये बात सिर्फ पेपर वन और पेपर टू के लिए हो रही है, क्योंकि चॉइस थी ना आपके पास, कोई दूसरा अटेम्प्ट कर लेते, है ना। जो गलत क्वेश्चन अगर दिया है क्वेश्चन में, हो सकता है ऐसा, और अगर आपने वो अटेम्प्ट किया है तो आपको grace marks मिलेंगे, लेकिन अगर आपने कोई और अटेम्प्ट किया है तो उसके grace marks आपको नहीं मिलेंगे। अब बात आती है पेपर थ्री और पेपर फोर पे। पेपर थ्री और पेपर फोर में अगर कोई गलत क्वेश्चन था और वो आपने अगर अटेम्प्ट किया है या नहीं भी किया है तो आपको नंबर मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि वहां पर चॉइस नहीं होती। पेपर थ्री पेपर फोर में सौ एमसीक्यू आते हैं, सौ के सौ अटेम्प्ट करने पड़ते हैं। ये बातें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए बच्चों को, क्योंकि grace marks का फंडा उन बच्चों को मोटिवेशन देता है जिनका कोई एक Subject वीक हो, समझ रहे हो। तो एक ही, अब ये बच्चे बोलेंगे सर दो Subject में भी grace marks मिल जाते हैं क्या? नहीं, इतना दया भावना नहीं है आईसीएआई के अंदर, पता है ना, हार्श चेकिंग करता है, तो उस बात को ध्यान रखना, चेकिंग बड़ी टफ होती है। और दूसरी बात, पेपर थ्री और पेपर फोर के बारे में जान लो कि कैसा पेपर थ्री आया पेपर फोर आया, ये किसी को नहीं पता होता, सब अपने गैस लगाते रहते हैं, क्योंकि आईसीएआई अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे पेपर थ्री और पेपर फोर को रिवील ही नहीं करता, तो दुनिया अपने अंदाजे लगाती रह जाती है। अभी कोई बोल रहा है जो लास्ट पेपर हुआ था कि मैथ्स के पेपर के अंदर तीन क्वेश्चन गलत थे, चार क्वेश्चन गलत थे, ये सब अंदाजे हैं, ठीक है। ये सच है या नहीं है इसके बारे में तो कोई सीधा स्ट्रेट बोल नहीं सकता ना। तो बच्चों ने बोला है कि कहीं प्लस का साइन था, माइनस का साइन था, ऐसे कुछ ऊपर नीचे बात हो गई है। लेकिन एक्सपर्ट बैठे होते हैं आईसीएआई में, उनको अगर दिखाई देता है कि हाँ भाई कोई मिस्टेक थी क्वेश्चन में, तो वो उसकी भरपाई के लिए उसका grace marks देते आए हैं और देंगे भी जरूर। तो आपके साथ फेयर चीजें होने वाली है, जहां पर हेल्प की जरूरत है वहां आईसीएआई हेल्प के लिए भी खड़ा हुआ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बस ये चीज जान लो कि grace marks का फंडा आपके दिमाग में धागे की तरह लिपट गया होगा, जैसे नसें लिपटी होती है ना, ऐसे लिपट गया होगा, और अपनी तैयारी शुरू कर दो और आ जाओ, फिर आपका welcome है। सीए के लिए हर एक तरीके से हम कंट्रीब्यूट करने के लिए तैयार है, और बस आप लोग तैयारी कर रहे हो, हम तैयारी करवा रहे हैं। तो जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।